Welcome to BPSC Maker. दोस्तों आज है 29 मार्च 2022 और आज के इस वीडियो में 28 और 29 मार्च 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्नों को विस्तार से मैं आपको बताऊंगा। ध्यान दीजिएगा, इस श्रृंखला के सारे वीडियो 2022 में आयोजित होने वाले विभिन्न प्रतियोगी परीक्षा जो खास करके बिहार में आयोजित होंगी, ऐसे परीक्षाओं के लिए आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो डेली बेसिस पर यहाँ पर आप करंट अफेयर्स की तैयारी कर सकते हैं। हम यहाँ पर चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। तो पिछले वीडियो का हमारा प्रश्न था कि हाल ही में बिहार दिवस के मौके पर किस देश में भारतीय राजदूत अभय कुमार ने अपनी नई पुस्तक the book of Bihari literature की घोषणा की है। इसकी कंप्लीट जानकारी मैंने आपको दिया था और आपको बताया था इसका राइट आंसर होगा मेडागास्कर, अर्थात ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर था। डिटेल जानकारी आपको दिया गया था। और इस पर जाने के बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो हमारा बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का एक पीडीएफ लॉन्च हुआ था, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से इस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ साथ इसका बुक भी मार्केट में लॉन्च है, आप इसे मार्केट या फिर फ्लिपकार्ट अमेजन के थ्रू भी बाय कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर 1000 से अधिक प्रश्नों का संग्रह है और सभी प्रश्न यहाँ पर आपको समग्र विश्लेषण के साथ दिखेगा। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। तो पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार दिवस पर किस व्यक्ति को कर्म कौशल सम्मान से सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Chunchun Kumar. Option number C यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। तो पटना में बिहार दिवस पर, तो बिहार दिवस की बात है तो 110वां बिहार दिवस इस वर्ष मनाया गया है। तो पटना में बिहार दिवस पर आयोजित एक समारोह में राज्य सरकार के विशेष गृह सचिव सर लेट्स एम्पायर बिहार के संस्थापक आईपीएस विकास वैभव ने चुनचुन कुमार को सामाजिक कार्यों में सराहनीय योगदान के लिए कर्म कौशल सम्मान से सम्मानित किया है। तो बस इतना याद रखिए, अभी हाल ही में चुनचुन कुमार को कर्म कौशल सम्मान से सम्मानित किया गया और किसके द्वारा, तो आपको ये ध्यान रखना विकास वैभव द्वारा, जो मतलब कह सकते हैं इन सम्मान से या फिर इस सम्मान से इन्हें सम्मानित किया गया। अब यहाँ पे हमारा आज का दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में मधुबनी जिले के किस प्रसिद्ध चिकित्सक को फख्र ए हिंद सम्मान से सम्मानित किया गया। इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि डॉक्टर विनय कारक। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तृत जानकारी दे दूं कि हाल ही में मधुबनी जिले के प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर विनय कारक को स्वास्थ्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिल्ली में फख्र ए हिंद सम्मान से सम्मानित किया गया। इनका नाम है डॉक्टर विनय कारक और ये बिहार के मधुबनी के रहने वाले हैं। यहाँ पर इस प्रश्न से रिलेटेड अगला पॉइंट है कि दिल्ली स्थित Indian heritage and health care centre में यह सम्मान डॉक्टर विनय कारक को दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि डॉक्टर विनय कारक से पहले तीन अन्य लोगों को यह सम्मान मिल चुका है। ये तीन अन्य लोग कौन कौन से हैं उसकी जानकारी आगे है। तो उनमें डॉक्टर खलीलुल्लाह, डॉक्टर नरेश नेत्रहन और डॉक्टर रणदीप गुलेरिया शामिल हैं। तो ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। अगला होगा तीसरा प्रश्न। यह तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य की पुलिस के साथ सुरक्षा कवच दो अभ्यास आयोजित किया है।
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि महाराष्ट्र। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तार से बता दूं कि हाल ही में भारतीय सेना के अग्निबाज डिवीजन ने पुणे में महाराष्ट्र पुलिस के साथ एक संयुक्त अभ्यास सुरक्षा कवच दो का आयोजन किया है। ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। इस अभ्यास का उद्देश्य पुणे में किसी भी आतंकवादी कार्रवाई का मुकाबला करना था। इसी उद्देश्य को लेकर अभी हाल ही में कर सकते हैं ये अभ्यास आयोजित किया गया। और यहाँ पे हमने महाराष्ट्र की चर्चा की तो महाराष्ट्र के बारे में हमने एक पॉइंट लिखा कि महाराष्ट्र पुणे स्टेडियम को नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा गया है। ये काफी ज्यादा चर्चे में था, इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको दिया था। नीरज चोपड़ा भी हाल ही में टोक्यो 2020 में स्वर्ण पदक भारत के लिए जीते थे और ये हरियाणा के रहने वाले हैं। नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर चौथा प्रश्न। ये चौथा प्रश्न है कि हाल ही में यूक्रेन के साथ जारी युद्ध में पहली बार किस देश ने हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि रूस। आपको विस्तार से बता दूं कि रूस और यूक्रेन के बीच जारी संघर्ष में पहली बार रूस ने हाइपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पर हाइपरसोनिक मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल की हमने तुलना की है, थोड़े से मतलब कह सकते हैं शॉर्ट में आप यहाँ पर इस पॉइंट को देख सकते हैं। तो हाइपरसोनिक मिसाइल एक ऐसी हथियार प्रणाली है जो कि बैलिस्टिक मिसाइल से काफी तेज होती है। तो इसी का भी हाल ही में प्रयोग किया गया रूस के द्वारा। तो आपको ये ध्यान रखना, अभी जो युद्ध चल रहा है रूस और यूक्रेन के बीच, तो इसी में रूस के द्वारा इसका प्रयोग किया गया। और फिर यहाँ पे अगला होगा पांचवा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी का तिहत्तरवां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विशाखापट्टनम, अर्थात ऑप्शन नंबर डी। आपको इस प्रश्न के बारे में बता दूं कि विशाखापट्टनम में इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी का तिहत्तरवां वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया और यह तीन दिवसीय सम्मेलन है जिनमें कि भारत के विभिन्न हिस्सों और विदेशों से भी कुछ विशेषज्ञ भाग ले रहे हैं। और इस सम्मेलन में समाज में नशीली दवाओं और शराब के दुरुपयोग, छात्रों के बीच तनाव और आत्महत्या, अवसाद और चिंता, बुढ़ापे की समस्या और मनोभ्रंश पर की बढ़ती घटनाओं पर ध्यान केंद्रित किया गया। ये आपको ध्यान रखना इस विषय पर या कर सकते हैं इसी सारे मतलब क्षेत्रों पर या फिर इसी विषयों पर कर सकते हैं ये ध्यान केंद्रित किया गया ये तिहत्तरवां वार्षिक राष्ट्रीय सम्मेलन में, जो कि आपको ध्यान रखना विशाखापट्टनम में भी हाल ही में आयोजित हुआ है। और इस वर्ष का जो थीम है इसका, यानी कि कह सकते हैं राष्ट्रीय सम्मेलन जो आयोजित हुआ इंडियन साइकेट्रिक सोसाइटी का, तो 2022 के लिए जो थीम है आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्रिजिंग माइंड कनेक्टिंग जनरेशन, ये 2022 का ये थीम है, ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे अगला होगा छठा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश का निधन हुआ है? काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है यह प्रश्न। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आरसी लाहोटी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपको बता दूं कि हाल ही में भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश रमेश चंद्र लाहोटी अर्थात आरसी लाहोटी का निधन हुआ है। उन्हें 1 जून 2004 को भारत के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था और वे 31 अक्टूबर 2005 तक इस पद पर रहे थे। आप यहाँ पर इनको इस इमेज में भी देख सकते हैं। आरसी लाहोटी अर्थात रमेश चंद्र लाहोटी का भी हाल ही में निधन हुआ और ये पूर्व मुख्य न्यायाधीश थे। नेक्स्ट होगा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में भारत सरकार ने किस वर्ष तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है?
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा 2025, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तार से बता दूं कि हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य राव सिंधिया ने नागरिक उड्डयन उद्योग को भारत की अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण घटक बताते हुए 2025 तक 220 नए हवाई अड्डों के निर्माण का लक्ष्य रखा है। ये आपको ध्यान रखना, ये लक्ष्य 2025 तक पूरा किया जाएगा। और साथ ही 33 नए घरेलू फ्रेट पोर्ट, 15 नए पायलट प्रशिक्षण स्कूल तथा अधिक नौकरियां और ड्रोन उद्योग पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। तो ये सारे मतलब घोषणाएं अभी हाल ही में भी है, तो आपको ध्यान रखना है। 220 नए हवाई अड्डे बनेंगे और 33 नए घरेलू फ्रेट पोर्ट का निर्माण होगा, 15 नए पायलट प्रशिक्षण स्कूल खोले जाएंगे और साथ साथ यहाँ पर अधिक नौकरियां और ड्रोन उद्योग पर भी ध्यान केंद्रित किया जाएगा। ये सारी घोषणाएं अभी हाल ही में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य राव सिंधिया के द्वारा किया गया। नेक्स्ट होगा हमारा आठवां प्रश्न। ये आठवां प्रश्न है कि हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप 2022 को स्पॉन्सर करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन बन गई है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बायजूस। आपको इस प्रश्न के बारे में विस्तार से बता दूं कि हाल ही में digital education company Byju's Qatar में होने वाले फीफा वर्ल्ड कप 2022 की इस, ऑफिशियल स्पॉन्सर बनी है। बायजूस फुटबॉल वर्ल्ड कप से जुड़ने वाली पहली भारतीय कंपनी है और साथ साथ एक पॉइंट ये भी ध्यान रखें, साथ ही बायजूस इस टूर्नामेंट को स्पॉन्सर करने वाली दुनिया की पहली डिजिटल एजुकेशन ब्रांड है। यानी कि डिजिटल एजुकेशन ब्रांड की बात किया जाए तो इस तरह के खेल को स्पॉन्सर करने वाली ये पहली कंपनी है बायजूस। और यहाँ पे हमने इस टूर्नामेंट के बारे में लिखा है कि टूर्नामेंट की शुरुआत 21 नवंबर को होगी, यानी कि 21 नवंबर 2022 को, और फाइनल मुकाबला 18 दिसंबर को राजधानी दोहा में खेला जाएगा। कतर की राजधानी है दोहा और यहीं पर यह खेला जाएगा। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का जो आयोजन होगा यहाँ पर कह सकते हैं जो फाइनल मुकाबला होगा ये कतर की राजधानी दोहा में खेला जाएगा। नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर नवा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में सेबी के नियमों का उल्लंघन करने पर किस बैंक पर 5 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है? यह एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक्सिस बैंक। आपको बता दूं कि हाल ही में पूंजी बाजार नियामक सेबी ने 2016 और 2019 के बीच कर्ज प्रतिभूतियों के मुद्दे से संबंधित मामले में इस निजी बैंक पर 5 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। आप यहां पर ध्यान रखें, 2016 और 2019 के बीच कर्ज प्रतिभूतियों के मुद्दे से संबंधित मामले पर ये कह सकते हैं ये निजी क्षेत्र के एक्सिस बैंक पर 5 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। अब यहाँ पर बात है एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है। वर्तमान में एक्सिस बैंक के जो सीईओ है यह अमिताभ चौधरी। बात आई यहाँ पर सेबी की, तो सेबी के बारे में भी ध्यान रखिए। सेबी की जो स्थापना हुई थी ये हालांकि 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन इसे जो मान्यता मिला था ये उन्नीस सौ बिरानवे में मिला था और इसका जो मुख्यालय ये मुंबई में है और इसके वर्तमान जो चेयरमैन है ये माधवीपुरी बुच है। तो ये भी जानकारी यहाँ से ध्यान रखें। हालांकि इसकी जानकारी ये माधवीपुरी बुच के बारे में हमने आपको डिटेल में एक बार दिया था। अब यहाँ पे सेबी के बारे में डिटेल जानकारी लिखा गया, आप चाहें तो इसको ध्यानपूर्वक पढ़ सकते हैं। सेबी के मतलब कि अध्यक्ष के बारे में एक पॉइंट हमने यहाँ पे ये लिखा है कि सेबी के अध्यक्ष का कार्यकाल तय नहीं होता है, ये आप यहाँ से ध्यान रखेंगे।
अब यहाँ पर इस वाले पॉइंट पे थोड़ा सा नजर डालिएगा। इस पॉइंट पे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि हमने लिखा कि वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष अजय त्यागी हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना अजय त्यागी अब यहाँ पर इस पद पर नहीं है, 28 फरवरी को सेवानिवृत्त हो चुके हैं ये। तो आपको ये ध्यान रखना है कि अभी जो वर्तमान कर सकते हैं चेयरमैन या फिर अध्यक्ष जो है ये है माधवी पुरी बुच, जो कि अगले तीन वर्ष तक के लिए इस पद पर रहेंगे। और फिर ये पहली महिला है जो कि कह सकते हैं सेबी की अध्यक्ष बनी है या फिर चेयरमैन बनी है। और आपको यहाँ पर यह भी ध्यान रखना, ये इस प्रकार से मतलब माधवी पुरी बुच जो जानकारी मैंने आपको दिया था अभी, ये दसवीं अध्यक्ष हैं मतलब कह सकते हैं सेबी के। अजय त्यागी जो थे ये नौवें अध्यक्ष थे। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर हम चलेंगे अगले प्रश्न पे। हमारा अगला प्रश्न होगा यहाँ पर दसवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में आईसीसी टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में कौन चौथे स्थान पर पहुंच गया है? इस प्रश्न का हमारा right answer option number D यानी कि जसप्रीत बुमराह। हालांकि ये जो आंकड़े हैं बदलते रहते हैं समय समय पर, लेकिन अभी हाल ही में मार्च की रिपोर्ट के आधार पर हम देखें, मार्च की जानकारी के आधार पर देखें तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आपको बता दूं कि हाल ही में आईसीसी की नवीनतम टेस्ट गेंदबाजी रैंकिंग में जसप्रीत बुमराह चौथे स्थान पर है और इस रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी पैट कमिंस है तथा दूसरे स्थान पर भारत की आर अश्विन है और गेंदबाजी लिस्ट में पाकिस्तान के शाहीन अफरीदी छठे नंबर पर है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। आर अश्विन जो है ये भारत के दूसरे स्थान पर है, पहले स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस, जबकि चौथे स्थान पर है जसप्रीत बुमराह। अब यहाँ पर देखिए बात है आईसीसी की, तो आईसीसी के बारे में हमने कुछ जानकारी आपके लिए लिखा है। आईसीसी का जो फुल फॉर्म होता है ये होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये आप ध्यान रखेंगे। आईसीसी का सिद्धांत कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आईसीसी का सिद्धांत या फिर मोटो है अच्छाई के लिए क्रिकेट। इसकी स्थापना 15 जून 1909 को हुआ था और इसका मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है। वर्तमान में आईसीसी के सदस्य देश हैं 110, आधिकारिक भाषा है अंग्रेजी और चेयरमैन है ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड के हैं और आईसीसी के सीईओ हैं जोफ एलार्डिस और ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। जोफ एलार्डिस से पहले आईसीसी के सीईओ थे मनु साहनी और ये भारत के थे। मनु साहनी के इस्तीफा के बाद अभी हाल ही में जोफ एलार्डिस इसके सीईओ बने हैं। नेक्स्ट होगा यहाँ पर हमारा ग्यारहवां प्रश्न। यह प्रश्न के हाल ही में अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो अजन्मे बच्चे का राष्ट्रीय दिवस अभी हाल ही में 25 मार्च को सेलिब्रेट किया गया। आपको बता दूं कि हर वर्ष 25 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय अजन्मे बच्चे का दिवस माना जाता है। यह पहली बार उन्नीस सौ तिरानवे में अल सल्वाडोर में पैदा होने के अधिकार को मनाने के लिए मनाया गया था, यानी कि पहली बार इस दिवस को मनाया गया था अल सल्वाडोर में उन्नीस सौ तिरानवे में। और इसके अतिरिक्त कुछ और भी दिवस है, जैसे कि विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और 22 मार्च को ही बिहार दिवस मनाया गया और इस वर्ष 110वां बिहार दिवस मनाया गया है। 23 मार्च की बात करें तो 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया और साथ ही साथ 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस अर्थात टीबी रोग दिवस मनाया गया। नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर बारहवां प्रश्न। ये बारहवां प्रश्न कि हाल ही में डीआरडीओ द्वारा सतह से सतह पर मार करने वाले किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया गया है?
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ब्रह्मोस। आपको बता दूं कि हाल ही में डीआरडीओ द्वारा 23 मार्च 2022 को सतह से सतह पर मार करने वाले ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किया गया है और यह सफल परीक्षण अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किया गया। और इस मिसाइल की अगर हम बात करें तो यह एक mid day regiment supersonic cruise missile है। ये तमाम चीज़ों को आपको अपनी कॉपी में नोट करना है। मैं आपको बार बार बोलता हूँ, अगर आप इसे नोट नहीं कर सकते, BPSC Maker App पर ये तमाम सुविधाएं उपलब्ध है, आप वहाँ पर डेली बेसिस पर ये सारे नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, जनवरी 2022 और फरवरी 2022 से संबंधित bihar current affairs का वन लाइनर फॉर्मेट में एक वीडियो चैनल पर अपलोड हुआ है, आप वहां पर जाकर के इस वीडियो को देख सकते हैं। ये रिवीजन के तौर पर आपके लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पर पूरे मंथ के करंट अफेयर्स को कवर किया गया है, जो कि खास करके बिहार से संबंधित है। ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मदद करेगा आपको एग्जाम में और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर हम आज के आज के इस वीडियो के प्रश्न पे, आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि हाल ही में प्रस्तावित Varanasi Howrah high speed rail corridor Bihar के कितने जिलों से होकर गुजरेगी। इसकी डिटेल जानकारी हमने आपको दिया है, बतलाई इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो लोग यहाँ पर कमेंट करेंगे कोशिश कीजिए कि विस्तार से सभी चीज़ों को कमेंट बॉक्स में लिखें। और बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज चल रहा है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे 50 प्रैक्टिस सेट का एक श्रृंखला है, ऑलरेडी बहुत सारे लोग इसे ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी इसको ज्वाइन करके यहाँ पर अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर एक ऑफर अभी चल रहा है, तो आप लोग इस ऑफर का भी लाभ उठा सकते हैं। जो चीज़ें आपको BPSC Maker App पर मिलेगी, ये वो चीज़ें हैं जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। ये सभी चीज़ें आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगी और इसके अलावा और भी कई सारे मटेरियल हैं, कई सारे नोट्स हैं जो कि यहाँ पर आपको मिलेंगे। यही कोर्स अपडेट होकर अड़सठवीं के लिए तैयार होगा और अभी से जो लोग अड़सठवीं के बारे में सोच रहे हैं तो वो लोग भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो अड़सठवीं के बारे में जो लोग सोच रहे हैं इसे ज्वाइन करेंगे तो आपको डबल फायदा होगा, सड़सठवीं का भी मटेरियल मिलेगा और साथ साथ अड़सठवीं के लिए भी आपको यहाँ पर मटेरियल मिलेगा, ये ध्यान रखिए। और एक महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर यह है कि जो चौदह जनवरी 2021 को जो टेलीग्राम पर एक ग्रुप स्टार्ट हुआ था, पेड ग्रुप, उसकी जो अवधि है ये इकतीस दिसंबर थी, लेकिन उसे एक्सटेंड करके इकतीस मार्च किया गया था। तो इकतीस मार्च अब जल्द ही आने वाली है, तो टेलीग्राम ग्रुप निष्क्रिय हो जाएगा। तो जो लोग भी मतलब ऐसे अपडेट रखना चाहते हैं, इसमें शामिल होना चाहते हैं, तो अब यहाँ पर BPSC Maker App को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए। इकतीस मार्च के बाद ये कर सकते हैं, निष्क्रिय हो जाएगा। तो इकतीस मार्च से पहले आप यहाँ पर हमें एप्लीकेशन को ज्वाइन कर सकते हैं, प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और उसे ज्वाइन कीजिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।